मेरे प्रिय दोस्तों, आप सबको प्यार भरा यीशु मसीह के नाम से जय मसीह की। Everything my Jesus YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो मेरे प्रिय दोस्तों, आज हम आपके बीच में एक नए विषय पे बातचीत करने के लिए आया हूं और वो विषय का नाम है आदर्श पति। जी हाँ मेरे प्रियो, एक पति को किस तरह से अपने पत्नी के साथ है जे रहना चाहिए, अपनी पत्नी के साथ किस तरह से बातचीत करना चाहिए, उसके बारे में आज हम सब सीखेंगे और हम सब परमेश्वर के वचन से सीखेंगे, बाइबल के वचन से सीखेंगे कि प्रभु परमेश्वर का पवित्र शास्त्र वचन क्या कहता है, जो एक पति को अपने जीवन में लागू करना चाहिए, जिससे उनका घर परिवार आनंदित हो, जिसका घर परिवार खुशहाल हो और वो पति पत्नी का प्रेम बहुतायत से आगे बढ़ता जाए। तो जी मेरे प्रिय दोस्तों, आज हम सब देखते हैं एक पत्नी अपने पति से क्या चाहती है और वो अपने लिए कैसा पति चाहती है, वो आज हम सब देखेंगे और हम बाइबल के वचन में भी देखेंगे कि एक अच्छे पति के कैसे व्यवहार होना चाहिए या कैसा चाल चलन होना चाहिए, इसके विषय में बाइबल के वचन क्या कहता है। सो दोस्तों, इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखें, एक्सिस ना करें, क्योंकि इस वीडियो को हम बहुत मेहनत से आप सब के लिए बनाया है ताकि आप सबों को आशीष मिले और अपने पत्नी के साथ, अपने जीवन साथी के साथ का वैवाहिक जीवन आनंद से कट सके और दोनों में प्रेम बढ़ सके। सो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि पत्नी अपने मायके के सारा परिवार को छोड़ करके आपके साथ रहने को चली आती है, यहाँ तक कि अपने जन्म देने वाली माँ और जन्माने वाले पिता को भी छोड़कर अपने पति के घर को चली आती हैं। तो क्या आप उसके माता एवं पिता और सारा परिवार का प्यार नहीं दे सकते? एक पत्नी अपने पति से सिर्फ प्यार चाहती है कि उसका पति उसे प्यार करने वाला और उसे अच्छे से बातचीत करने वाला हो। सो दोस्तों, हर एक पति से उसकी पत्नियां यही चाहती है कि उसके पति उसके ख्याल रखे। सो दोस्तों, आज हम बाइबल के वचन से देखेंगे कि एक आदर्श यानी एक अच्छे पति होने के लिए वचन क्या कहता है। सो दोस्तों, आगे को देर न करते हुए हम बाइबल के वचन में देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम वचन में देखते हैं सो दोस्तों, वचन में जाने से पहले हम आपसे एक बात कहना चाहते हैं कि अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दें। और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों एवं रिश्तेदारों को ज़रूर शेयर कर दें, ताकि आपके साथ साथ उन्हें भी परमेश्वर पिता आशीष दे सके। सो दोस्तों, आप सब वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, जिससे हर पति और पत्नी इस वीडियो के द्वारा आशीष को पा सके और उनका पति और पत्नी दोनों का प्यार बढ़ सके और उस घर में खुशी आनंद आ सके। सो दोस्तों, हम सब अब बाइबल के वचन से देखते हैं। सो दोस्तों, मैंने बाइबल से छः वचनों को लिया है। सो एक पति के अंदर वो गुण होनी चाहिए, उसे बाइबल भी आदर्श पति के बारे में कहता है, यानी एक अच्छा पति के अंदर ये बातें होनी चाहिए। तो दोस्तों, हम सब बाइबल के वचन से देखते हैं वो छह महत्वपूर्ण वचनों को तो हम लोग देखते हैं। पहला वचन है पहला कुरिन्थियों सात के तीन, उसमें कहता है पति अपनी पत्नी का हक पूरा करे और वैसे ही पत्नी भी अपने पति का। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, यहाँ पे पति के बारे में कहा जाता है कि पति है जो अपनी पत्नी का हक पूरा करे, यानी जितना भी पति के ऊपर हक अधिकार है जो अपना पत्नी का होता है। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, और जो भी उसका हक है, जो भी उसका अधिकार है, वो पति का दायित्व होना चाहिए कि वो अपनी पत्नी को पूरा करे। दूसरा हम देखते हैं, और दूसरा है कुलुस्सियों के तीन अध्याय के उन्नीस पद में कहता है, हे पतियों अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो और उनसे कठोरता न करो। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, यहाँ प्रभु का वचन कहता है पतियों के बारे में कि अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो। यहाँ अपनी पत्नी से प्रेम रखने के बारे में प्रियो कहा जाता है और उनसे कठोरता न करो। बहुत से ऐसे हम देखते हैं, समाज में देखते हैं मेरे दोस्तों, कि वो अपनी पत्नियों को प्रेम नहीं करते हैं, अपनी पत्नियों के साथ अच्छा बोलचाल, अच्छा रहन सहन, अच्छा है जी मतलब नहीं मेल खाता है और दूसरे के साथ ज़्यादा खाता है। लेकिन यहाँ वचन कहता है कि हे पतियों अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो। और दूसरा कहता है यहाँ पे इसी में कहता है कि अपनी पत्नी से कठोरता न करो, यानी अपने पत्नी के साथ एक ऐसा व्यवहार रखें जो कठोरता का व्यवहार न रहे। वो है जे आनंद के साथ एक दूसरे को सह ले, एक दूसरे से मेल जोल करके रखे, एक दूसरे को बातों को मिला करके चले, जिससे दोनों में प्रेम आगे बढ़ता जाए। और हम तीसरा देखते हैं, और तीसरा है पहला पतरस तीन के सात पद से मैंने लिया है, और उसमें कहता है, वैसे ही हे पतियों, तुम भी बुद्धिमानी से पत्नियों के साथ जीवन निर्वाह करो और स्त्री को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर करो, यह समझकर कि हम दोनों जीवन के वरदान के वारिस हैं, जिससे तुम्हारी प्रार्थनाएं रुक न जाएं। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, यहाँ पे पति के बारे में कहा गया है कि वो बुद्धिमानी के साथ अपने पत्नी के साथ जीवन निर्वाह, यानी जो है जे आप दोनों है जे एक शादीशुदा जीवन में बंधे हैं, दोनों एक दाम्पत्य जीवन के लिए एक साथ है जो दो बंधे हैं पति पत्नी, उनको पूरे जीवन भर है जे निर्वाह एक बुद्धिमानी के साथ करना है। और कहता है कि स्त्रियों को यानी पत्नी को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर करो, उसका अनादर नहीं, आदर करने की बात कहा जा रहा है। और यहाँ कहता है कि यह समझकर कि हम दोनों जीवन के वरदान के वारिस हैं। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, ये भी समझना है कि पति पत्नी दोनों एक ऐसे ही नहीं आ गए हैं, उसके लिए परमेश्वर ने दोनों को एक ऐसा वरदान दिया है, दोनों को एक ऐसा मिलाया है जो है जे जीवन भर के लिए जब तक शारीरिक रूप में जीवित रहते हैं तब तक के लिए वो दोनों पति पत्नी का एक रिश्ता और एक संबंध होता है। तो उसको है जे निर्वाह करना है, उसको है जे वरदान समझ के, प्रभु के वरदान समझ के, प्रभु के गिफ्ट समझ करके, आशीष समझ करके उसे है जे निर्वाह करना है। और यहाँ पे अंतिम में कहा जाता है कि प्रार्थनाएं रुक न जाएं। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, और जब दोनों में आनंद रहेंगे और दोनों में एकता रहेगा तो दोनों मिलकर प्रार्थना करेंगे तो प्रभु है जो प्रार्थना भी सुनेंगे और दोनों को प्यार और घर में आनंद खुशी को और बढ़ाएंगे। मैंने चौथा पॉइंट को लिया है, पहला तीमुथि से तीन के तीन में लिया है, और वो है जे वचन इस प्रकार से, पियक्कड़ या मारपीट करने वाला न हो, वरन कोमल हो और न झगड़ालू और न लोभी हो। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, एक अच्छे आदर्श पति को, एक अच्छे पति को ये गुण होना चाहिए कि वो पियक्कड़ ना हो और घर में परिवार में मारपीट करने वाला ना हो। बहुत से ऐसे होते हैं, हम देखते हैं समाज में कि पति है जे पी करके आते हैं और पत्नी से झगड़ा लड़ाई करते हैं, मारपीट करते हैं, और उस घर में हमेशा है जे कलह होते रहता है और उस घर में हमेशा अशांति रहता है। तो वो यहाँ बाइबल का वचन कहता है कि एक आदर्श पति का गुण ये होना चाहिए कि वो पियक्कड़ ना हो और मारपीट करने वाला ना हो, वरन कोमल हो। वरन मतलब ऐसा हो कि वो है जो नरम मिजाज का हो और झगड़ालू और न लोभी हो, और लोभी भी नहीं होना है। ऐसे दोनों मिल के रहना है कि दोनों को एक साथ है जे मिल करके बातचीत को सुलझा करके और एक साथ हो करके आगे को प्रेम में बढ़ते जाना है। जी मेरे प्रियो, पांचवा गुण मैंने लिया है नीति वचन इकतीस के दस पद से लिया है और उसमें कहता है, भली पत्नी कौन पा सकता है, क्योंकि उसका मूल्य मूंगों से भी बहुत अधिक है। उसके पति के मन में उसके प्रति विश्वास है। जी हाँ मेरे प्रिय दोस्तों, यहाँ पति के बारे में कहा जाता है कि अपने पत्नी के ऊपर पूरा विश्वास होना चाहिए। जब हम उसे अच्छे से बोलचाल, अच्छे से व्यवहार, अच्छे से प्रेम करेंगे, अच्छे से एक दोनों मिल कर के रहेंगे, तो एक ऐसा विश्वास के बारे में भी यहाँ कहा जाता है कि दोनों को प्रति इतना विश्वास पति को होना चाहिए कि कोई भी अगर कोई बातों को बताए पत्नी के बारे में तो उसे सोच समझ करके ही कोई कदम को उठाना चाहिए। अटूट विश्वास पत्नी के ऊपर करने वाला होना चाहिए पति। छठा पॉइंट मैंने लिया है और वो आखिरी है वचन, और वो वचन है इफिसियों पाँच के पच्चीस में कहता है, हे पतियों अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो जैसा मसीह ने भी कलीसिया से प्रेम करके अपने आप को उसके लिए दे दिया। जी हाँ मेरे प्रियो दोस्तों, यहाँ पे लास्ट अंतिम पद को हम देखते हैं कि जैसे यीशु मसीह ने का कलीसिया है जो अपने लोगों को दिया है, वो है जे प्रेम करने के लिए और एक साथ में संगति और एक साथ में प्रेम आनंद को बांटने के लिए। उसी प्रकार से यहाँ पति के बारे में कहता है वचन कि हे पतियों अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो। जी हाँ मेरे प्रियो, यहाँ पे हम आपको पति के बारे में यहाँ पे स्पष्ट बाइबल कहती है कि अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो जैसा मसीह ने भी कलीसिया से प्रेम करके अपने आप को उनके लिए दे दिया, और यीशु मसीह ने हम आप सब के लिए अपने आप को दे दिया है, उस सूली पे प्राण दिया है। तो जी मेरे प्रियो, आज हम सब ने सुना कि एक आदर्श पति को, एक अच्छे पति को ये छह गुण होनी चाहिए, जिससे है जे परमेश्वर भी खुश होते हैं और वो से एक पत्नी भी है जे आनंदित रहती है और वो पत्नी भी है जे खुशहाल जीवन जीती है, और दोनों का जो दाम्पत्य जीवन है, जो वैवाहिक जीवन है, जो सुखमय होता है, और लोग एक उदाहरण के रूप में उसे देखते हैं और कहते भी हैं कि देखो दोनों पति पत्नी का, दोनों का प्रेम देखो कि आपस में अटूट प्रेम है। तो जी मेरे प्रियो, आज हम आशा करते हैं कि आप सब ने जो वचन आज छः मुख्य वचन था, एक आदर्श पति के लिए, एक अच्छे पति के लिए जो प्रभु का वचन है जो दिए प्रभु ने, वो आप सब सुन कर करके आप सब ने आशीषित हुआ होगा, हम आशा करते हैं और हम विश्वास भी करते हैं कि प्रभु आप सबके जीवन में काम किए होंगे। तो चलिए दोस्तों, एक छोटी सी प्रार्थना करते हैं।
Hallelujah, hallelujah. हे परम पिता, स्वर्ग के सिंहासन पे बैठे सेनाओं का यहोवा परमेश्वर पिता प्रभु, हम धन्यवाद करते हैं कि पिता परमेश्वर दाम्पत्य जीवन के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए एक आदर्श पति को, एक अच्छे पति को ये छह गुण होने के लिए प्रभु आपने इस वचन को दिया, इसके लिए हम कोटि कोटि आपको धन्यवाद करते हैं और प्रार्थना करते हैं पिता कि जो भी यूट्यूब पर प्रभु जी ये वीडियो को देखते हैं, भाई देखते हैं पिता परमेश्वर और बहनें देखते हैं पिता परमेश्वर, उनका घर परिवार, पति पत्नी का आनंद और प्रेम और प्रभु जी एक दूसरे को प्रभु जी सहभागिता इतना आनंद से भर जाए कि वो प्रभु जी घर प्रभु जी स्वर्ग कहलाने पाए और प्रभु उस घर से आपकी महिमा होने पाए। हाँ मेरे प्रभु, जो जो प्रभु जी भाई बहन सुनते हैं उन सबको जीवन में काम कीजिए और उन सबको खुशी से भर दीजिए। हाँ पिता, अगर किन्हीं के घर में प्रभु लड़ाई झगड़ा होता है पिता और पति पत्नी में प्रभु जी हमेशा पिता परमेश्वर मारपीट होते हैं पिता, और कोई अगर पति पिता पियक्कर हैं पिता और मारपीट करने वाले हैं पिता, तो हम दुआ करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि ये वचन को सुने पिता और ये वचन उनके जीवन में पिता आशीष करे और उनका पिता परमेश्वर घर परिवार जो उजरा हुआ है बस जाए यीशु मसीह के नाम से पिता। स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद करते हैं, आपने प्रार्थना सुना, विश्वास करते हैं, प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। तो मेरे प्रियो भाई बहनों, हम आप सबको कोटि कोटि हम धन्यवाद करते हैं कि आप सबने पूरा वीडियो वीडियो को देखा और अंत तक देखा, इसके लिए आप सबको धन्यवाद करते हैं। तो आप सबको मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सबको जय मसीह की। God bless you.